बदलते मौसम में सर्दी जुकाम होना बहुत आम बात है और ख़ासकर जब आप मेट्रोपॉलिटन्स में रहते हैं तो वहाँ के धूल से आपको एलर्जी की समस्या जो है ये भी बहुत कॉमन है। और इस मौसम में खासकर जब पॉलन ग्रेन्स का बहुत ज़्यादा इफेक्ट हमारे एटमॉस्फेयर पे होता है तो एलर्जी वहाँ से क्रिएट होती है। तो कुछ घरेलू चीज़ों को कुछ औषधीय रूप देकर हम किस तरह से सर्दी जुकाम और स्पेशली साइनस के पेशेंट इस मौसम में सबसे ज़्यादा बीमार होते हैं, साइनस की परेशानी सबसे ज़्यादा उनको होती है, तो किस तरह से आप इसको घर पे ओवरकम कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए जो साइनस की एरिया होती है, साइनस में जो पेनफुल पॉइंट्स होते हैं वो या तो आपके आँख के नीचे का ये बोन होता है या फिर आपका ये फॉरहेड होता है और ये साइड नाक के साथ जो जा रही है बोन ये होता है। तो ये एरिया जो है साइनस का केस हो या फिर आपके एलर्जी का केस हो, ये बहुत पेनफुल हो जाता है। साइनस में होता क्या है एक्चुअली, जो आपका एयर पैसेज है बिहाइंड द फैट, वहाँ पे आपके म्यूकस जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं। तो उस म्यूकस को इकट्ठे होने से एयर पैसेज नहीं मिलता, जहाँ से पेन शुरू हो जाता है। तो उस पेन को हम कैसे रिड्यूस करें? सबसे पहले ये जो आपने ब्लैक स्पॉट देखा है फेस पे, दो ब्लैक स्पॉट जो मैंने लगा रखे हैं, ये एक्यूप्रेशर के बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं आपके साइनस के लिए। करना क्या है, आपको यहाँ पे फिंगर रख के आराम से 30 टू 40 सेकेंड्स की इस तरह से प्रेस करते हुए मसाज देनी है। जिसको भी इस साइनस की प्रॉब्लम या एलर्जी की प्रॉब्लम होगी उसके दबाते ही यहाँ पे तेज जो है वो पेन आता है, बट इस पेन से घबराना नहीं है, आप इसको ट्रीटमेंट सेल्फ ट्रीट इस तरह से कर सकते हैं। अब इस एरिया में क्या करेंगे हम कि इसी तरह से हाथों को थोड़ा सा टाइट करते हुए हल्का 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 इस तरह से मसाज करेंगे। मसाज करने के लिए भी क्या करना है, स्किन पे हमारी रगड़ ना खाए तो हमने कुछ ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। आप अणु तेल ले सकते हैं, आप देसी घी ले सकते हैं, कुछ नहीं है आपके पास तो तिल की तेल जो है वो सिंपली आप ले सकते हैं। मसाज करने का तरीका क्या है, आपने ऑयल को हाथ में ले लिया और अपने हाथों से इस पॉइंट पे प्रेशर डालना है। ध्यान रखें डायरेक्शन ये होना चाहिए आपका, यहाँ से रूट से शुरू करना है नाक के और अपर साइड में इस तरह से आपको लाना है। तो ये प्रेस करेंगे तो धीरे-धीरे जिस तरह ये स्याही के इंक जो हैं धीरे-धीरे ख़त्म होके हल्के हो रहे हैं, इसी तरह जो है अंदर जो जमा म्यूकस है वो भी आपके इस ट्रीटमेंट से धीरे-धीरे ख़त्म होता चला जाएगा। अब ये फॉरहेड की मसाज, फॉरहेड की मसाज के लिए आप इस तरह से फॉरहेड पे लें या आप इस तरह से इस डायरेक्शन में लेते रहें, तो फिर मैं कह रही हूँ कि जैसे ये इंक ख़त्म हो रही है वैसे ही आपकी पेन जो है वो ख़त्म होनी शुरू हो जाएगी। तो ये मसाज तो आपने कर लिया अपने घर में, ये आपने कर लिया, इस पॉइंट को आपने प्रेस कर लिया। ये कुछ प्रेशर पॉइंट्स जो बहुत इफेक्टिव, ये पूरे फेस की मसाज, सिर्फ आप ये काम करें, उसके बाद आप चाहें तो स्टीम ले सकते हैं, स्टीम लेंगे तो भी आपको वहाँ से बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। अब दूसरी चीज़ जो है ये हमारा पंचगव्य घी है। पंचगव्य क्या क्या मतलब कि गाय माता के हमारे पांच प्रॉपर्टी इसके अंदर है। आपके गाय का गोबर है, दही है, घी है, दूध है, ये और गौमूत्र है, बट उनको स्पेशल तरीके से तैयार होता है, ये नहीं कि हमने सब कुछ डाल के मिक्स कर दिया, बहुत प्रॉपर इसका तैयारी होता है। तो आपको करना क्या है कि आप नाक में रोज सोते टाइम इस पंचगव्य घी के दो दो ड्रॉप को अगर आपने नाक में डाल लिया इस तरह से, और उसको अंदर की तरफ खींच लेना है, अंदर तेज सांस लेके उसको अंदर खींचेंगे तो आपके गले तक लगेगा, लेकिन वो पूरे पैसेज को क्लीन कर देगा, आपकी एलर्जी को कम्प्लीटली वो क्लीन कर देगा। अब ये तो रहे कि आपने दूसरे का कर दिया, अब सेल्फ करने की अगर कोशिश करें तो सेल्फ के लिए आपको क्या करना है, सेल्फ करने के लिए आपको कुछ नहीं है, आप सिंपल एक टेबल चेयर पे बैठ जाएंगे और आप इस तरह से अपने आप साइन साइनस के लिए मैं बता रही हूँ, खासकर एक्सरसाइज आपने, कि आप इस अपोजिट हाथ से इस पार्ट को पकड़ेंगे, इसको आप इस तरफ कान की तरफ खींच कर ले जाएंगे और इसी साथ में आप कान के भी ऊपर के पार्ट को पकड़ेंगे और दोनों को एक डायरेक्शन में खींच के ले जाएंगे। ध्यान रखें, मैं बता रही हूँ, इस पार्ट को हमने यहाँ पकड़ा और कान के साथ में यहाँ पकड़ा, हमने इस तरह से इसको दोनों तरफ से खींचा। आपके एलर्जी का प्रकोप होगा या साइनस की परेशानी होगी, आपके बहुत ज़्यादा पेन आएगा, लेकिन घबराना नहीं है, ये पेन आपके ऐसा करते ही दो चार दिनों में फिर से ठीक होने लग जाएगा। बोथ साइड्स ये सेल्फ ट्रीटमेंट है जिसको आप खुद कर सकते हैं। और इस पॉइंट को जो मैंने बताया एक्यूप्रेशर का पॉइंट, इसको आपने लिया ये पॉइंट और इस तरह आराम से बैठ के, सो के, बैठ के, जैसे भी करना हो आप उसको कर सकते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया एक्सरसाइज है। इस बदलते मौसम में अपने दिनचर्या को थोड़ा सा बदलें और अपने आप को ठीक कर लें। मैं Leena Shrigyan, naturopathy and alternative therapy expert, New Delhi से। मुझसे मिलने के लिए karnalplus के नंबर पर संपर्क करें। Thank you.